राधे राधे एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको परिवर्तिनी एकादशी की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाली हूँ। देखिए, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को हम परिवर्तिनी एकादशी, डोल ग्यारस, जल झूलनी एकादशी कई नामों से हम जानते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु चातुर्मास की योग निद्रा के अनुसार करवट बदलते हैं, इसीलिए इसे परिवर्तिनी एकादशी भी कहा जाता है। तो इस दिन हमें कैसे पूजन करना है, क्या व्रत के नियम रहेंगे, ये तमाम जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो देखिए, एकादशी वाले दिन आपको ये सुबह सुबह पूजन करना है, स्नान करके शुद्ध हो जाएं और उसके बाद में शुद्ध पीले वस्त्र पहन करके जहाँ भी आपको पूजन करना है, आप ये पूजन अपने घर के मंदिर में, पूजा स्थल में भी कर सकते हैं या फिर ऐसे अलग से चौकी भी आप लगा सकते हैं। चौकी के ऊपर हमें पीला कपड़ा बिछाना है, पीला वस्त्र बिछाना है, क्योंकि भगवान विष्णु को पीला रंग बहुत ही प्रिय है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के बामन अवतार का पूजन किया जाता है। तो अगर आपके पास देखिए बामन अवतार की कोई भी तस्वीर है, मूर्ति है, तो आप उनका पूजन करें, नहीं तो आप भगवान श्री हरि विष्णु का भी इस दिन पूजन कर सकते हैं। आपने ठाकुर जी की, भगवान श्री कृष्ण जी की या लड्डू गोपाल जी की भी आज के दिन आप पूजा कर सकते हैं। हमारे इस चित्र में भगवान श्री हरि विष्णु और बामन अवतार दोनों हैं, तो हमें इस पूजा में विराजमान कर रहे हैं। फूलों के आसन दे करके हमने उन्हें विराजमान कर दिया है। उसके बाद में देखिए लड्डू गोपाल जी को भी आप पूजा में जरूर विराजमान करें, उन्हें अच्छी प्रकार से स्नान आदि करा करके उनका सुंदर सा श्रृंगार करें और उन्हें भी पूजा में ऐसे विराजमान कर दें। इसी के साथ में इस एकादशी में कोशिश करें कि कलश की स्थापना आप अवश्य करें, क्योंकि इसे जल झूलनी एकादशी कहा जाता है। तो कलश के नीचे देखिए फूलों का आसन दें, कलश के ऊपर स्वास्तिक बनाएं, कंठ में मौली बांधें, अंदर जल, शुद्ध जल भर करके उसके अंदर आप देखिए पंच पल्लव लगा लें और उसके अंदर आप सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ, थोड़े से तिल और थोड़े से फूल डाल करके ऐसे आप कलश की स्थापना करें और उसके ऊपर आप एक देसी घी का या तिल के तेल का दिया प्रज्वलित कर दें। तो ऐसे हमें देव कलश बनाना है। उसके बाद में हाथ में फूल लेकर के आप अपने व्रत पूजन का संकल्प लें और सभी देवी देवताओं का आप आवाहन करें। गौरी गणेश का भी आप ध्यान करते हुए ऐसे पूजन करें। आप चाहे तो गणेश जी की अलग से स्थापना कर सकते हैं। जल का छींटा दे करके आप स्नान का भाव करा देंगे, शुद्धिकरण कर लेंगे, अपने ऊपर भी जल का छींटा ले लेंगे, आप आचमनी भी कर सकते हैं। वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। लड्डू गोपाल जी को हमने पहले ही वस्त्र पहना दिए हैं, श्रृंगार कर दिया है और वरुण कलश देव के कंठ में भी हमने मौली बांध दिया। उसके बाद में आप भगवान श्री विष्णु को जनेऊ अर्पित कर दें। सभी को हम चंदन से तिलक करेंगे। तो ऐसे वरुण कलश देव का आप पूजन करें, अग्नि देव का पूजन करें। भगवान श्री विष्णु को चंदन का तिलक सबसे ज़्यादा प्रिय है, तो आप यहाँ पर पीला चंदन जरूर यहाँ पर टीका लगाएं भगवान विष्णु को। सभी को हम बामन अवतार जो है उनको भी हम ऐसे टीका लगा देंगे और भगवान को भी हम टीका लगाएंगे, लड्डू गोपाल जी को, और स्वयं को भी आप टीका कर लें, जो आपकी उंगली पे टीका बच जाता है ना। उसके बाद में तिली अर्पित करें।
और दिए के अंदर भी हम थोड़े से तिल डाल देंगे। एकादशी के पूजन में चावल का प्रयोग नहीं करना है, उसके स्थान पे हमें तिल का प्रयोग करना है। उसके बाद में हम माला अर्पित कर देंगे। जो भी आपके पास फूल हो उन्हें आप सभी को ऐसे चढ़ा दें। और पीला रंग बहुत ही प्रिय है, तो हो सके तो पीले रंग के पुष्प आप अर्पित करें। धूप दिखा देंगे। उसके बाद में यहाँ पर लड्डू गोपाल जी को, भगवान श्री विष्णु को ऐसे हम तुलसी दल अर्पित कर देंगे। बिना तुलसी दल के भगवान श्री हरि की पूजा संपूर्ण नहीं होती है। उसके बाद में तुलसी दल रख करके हम ऐसे भोग प्रसाद अर्पित करेंगे। आज के दिन देखिए हमें फलाहारी भोग ही अर्पित करना चाहिए, क्योंकि एकादशी का जो व्रत है ना वो फलाहारी व्रत माना जाता है। तो आप कोई भी मेवा मिठाई का भोग लगा सकते हैं। और जल के अंदर भी हम तुलसी दल डाल करके अर्पित करेंगे। भोग में आप तुलसी दल जरूर डाल दें। उसके बाद में एक जल का लोटा आप भर के रखें, हाथ में कुछ तिल या फूल लेकर के परिवर्तिनी एकादशी की कथा आप सुने। कथा का वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, आप वहां से सुन सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद में कथा सुनने के बाद में जो तिल हैं उन्हें थोड़े से देखिए जल के लोटे में डाल दें, थोड़े से दिए में और थोड़े से भगवान श्री विष्णु के पास में छोड़ दें। उसके बाद में हम कपूर से आरती करेंगे। और देखिए जो कलश का दिया है ना, इसे हमें नहीं हिलाना है, क्योंकि इसकी हमने स्थापना कर दी है वरुण कलश देव के रूप में। अलग से हम आरती करेंगे, उसके बाद में प्रार्थना करेंगे और पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना कर लेंगे। कुछ ना कुछ आप यहाँ पर दक्षिणा जरूर अर्पित कर दें। ऐसे बहुत ही सिंपल साधारण हमें ये सुबह के समय पूजन करना है। दिन भर हम अपनी क्षमता के अनुसार व्रत करेंगे। दिन में आप दूध चाय फल आदि ले सकते हैं। शाम को आप जो भी फलाहारी भोग बनाएंगे ना, उसे भी आप भगवान को पहले समर्पित करें, धूप दीप आरती करें, शाम का पूजन कर लें और इस चौकी का जो विसर्जन है वो हमें अगले दिन करना है। कथा सुनने के बाद में ये जो जल का लोटा है इसे आप सूर्य देवता को अर्घ्य दे सकते हैं। तो ऐसे हमें परिवर्तिनी एकादशी का व्रत और पूजन करना है। तो फ्रेंड्स अब जान लेते हैं कि वर्ष 2024 में हमें ये एकादशी का व्रत कब करना है। तो देखिए ये जो एकादशी है इसका जो व्रत किया जाएगा वर्ष 2024 में 14 सितंबर को किया जाएगा और इसका जो पारण है वो 15 सितंबर को सुबह 6 से 9 के बीच में आप इस व्रत का पारण कर सकते हैं। देखिए जो भी हमने यहाँ पर भोग प्रसाद भगवान जी को चढ़ाया है ना, पूजा के थोड़ी देर बाद आप इसे हटा करके परिवार के सभी सदस्यों में प्रसाद के रूप में बांट दें। तो ऐसे हमें पूजन करना है। देखिए एकादशी वाले दिन यदि आप व्रत भी नहीं कर पा रहे ना तो कोई बात नहीं, इस दिन आप भगवान श्री विष्णु का पूजन जरूर करें, क्योंकि एकादशी तिथि भगवान श्री विष्णु को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है। अगले दिन यानी कि द्वादशी वाले दिन हमें व्रत का पारण करना है। सुबह सवेरे फिर से हम यहीं पर सूक्ष्म पूजन करेंगे। उसके बाद में यहीं पर आप कुछ ना कुछ दान दक्षिणा सीधा आदि निकालें, जो भी आपको दान करना है, और तुलसी दल और जल पी करके आप अपने व्रत का पारण करें। आप चाहें तो चावल का एक दाना खा करके भी अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। द्वादशी वाले दिन चावल खाना और चावल का दान करना बहुत ही ज़्यादा मंगलकारी माना गया है, तो आप ऐसे अपना व्रत और पूजन कर सकते हैं। I hope video आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो यदि थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय आप अवश्य लिखें।